इस मूवी की शुरुआत में हम कोर्टनी और उसके कुछ दोस्तों को देखते हैं, जिन्हें एक नया ऐप मिलता है, जिसका नाम है काउंटडाउन। वो लोग उसे डाउनलोड करते हैं, फिर वो कोर्टनी को भी उसे डाउनलोड करने के लिए कहते हैं। हालांकि पहले तो उसे डाउनलोड करने से मना करती है, लेकिन दोस्तों के फोर्स करने पर वो उसे डाउनलोड कर ही लेती है। इस दौरान वो उस ऐप के सारे टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करती है। फिर जब वो ऐप को ओपन करती है तो उसमें लिखा होता है उसके पास जीने के लिए सिर्फ तीन घंटे बचे हैं। तभी वहाँ पर इवान भी आता है, जो कोर्टनी का बॉयफ्रेंड है। जब वो इस ऐप के बारे में सुनता है तो वो भी इस ऐप को डाउनलोड कर लेता है। अब वो दोनों घर जा रहे होते हैं। इस दौरान इवान ने बहुत ही ज़्यादा ड्रिंक कर ली होती है, इसलिए कोर्टनी उसे पैदल ही घर तक चलने के लिए कहती है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा डर रही होती है कहीं उसका एक्सीडेंट ना हो जाए। इस पर इवान उसे समझाने की कोशिश करता है, तुम उस ऐप की वजह से कुछ ज़्यादा ही डर गई हो, लेकिन वो उसकी बात नहीं मानती, पैदल ही अपने घर की तरफ जाने लगती है। इससे इवान गुस्सा होकर अकेले ही गाड़ी से वहाँ चला जाता है और तभी कोर्टनी को उस ऐप में नोटिफिकेशन आता है। इसमें लिखा होता है कि उसका एग्रीमेंट अब टूट चुका है। जब वो अकेले ही घर की तरफ जा रही होती है तो उसे अपने पीछे किसी के होने का एहसास होता है, जिससे वो बहुत ही ज़्यादा डर जाती है। भागते हुए अपने घर पहुंचती है और डर कर अपना फ़ोन बंद कर लेती है। तभी उसे बाथरूम में किसी के होने का एहसास होता है। जब वो जाकर चेक करती है तो उसे वहां पर कोई भी दिखाई नहीं देता। तभी उस ऐप के मुताबिक उसका टाइम ख़त्म हो चुका था। इसके बाद अचानक से एक अजीब सी एंटिटी उसे पकड़ने लगती है और उसे बहुत ही बुरी तरह से मार देती है। और इसी दौरान इवान का भी एक्सीडेंट हो गया है, लेकिन वो बच जाता है। इसके बाद हम क्वीन को देखते हैं जो एक हॉस्पिटल में इंटर्न का काम कर रही होती है। इस दौरान हम देखते हैं इवान भी उसी हॉस्पिटल में एडमिट है, लेकिन वो अपनी सर्जरी कराने से बहुत ही ज़्यादा डर रहा है। जब क्वीन उससे परेशान होने की वजह पूछती है तो वो उसे काउंटडाउन ऐप के बारे में बताती है। वो उसे ये भी बताता है इसी ऐप की वजह से उसकी गर्लफ्रेंड भी मारी गई है और ये टाइम खत्म होने पर वो खुद भी मर जाएगा। इसके बाद हम देखते हैं क्वीन को सरप्राइज दिया जाता है। वो अब एक इंटर्न ना होकर उस हॉस्पिटल की नर्स बन चुकी है। इस वजह से वो काफ़ी खुश होती है। फिर वहाँ मौजूद सभी लोग काउंटडाउन ऐप के बारे में बात कर रहे होते हैं और इंस्टॉल करते हैं और ऐप के मुताबिक वहाँ मौजूद सभी लोगों की एज यानी कि उम्र काफ़ी ज़्यादा होती है। फिर हम देखते हैं घर जाते समय क्वीन भी उस ऐप को इंस्टॉल कर लेती है, इसलिए उसकी लाइफ यानी कि उसकी ज़िंदगी सिर्फ दो दिनों की बची है। यह देखकर वो काफ़ी ज़्यादा घबरा जाती है। जब वो अपने घर पहुंचती है तो उसे वहां पर किसी के होने का एहसास होता है। वो कवर्ड को चेक करती है, जहां पर कोई और नहीं बल्कि उसकी बहन जॉर्डन होती है, जो वहां किसी लड़के के साथ छुपी हुई थी। यहाँ पर हम देखते हैं जॉर्डन अपनी सिस्टर क्वीन को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती। मूवी के अगले सीन में हम देखते हैं इवान को, जिसका सर्जरी का समय आ चुका है और ऐप के अकॉर्डिंग अब उसकी उम्र तीन मिनट की बची है। यह देखकर वो बहुत ही ज़्यादा डर जाता है और वहाँ से उठकर बाहर चला जाता है और उसी ऐप में नोटिफिकेशन आता है यूज़र एग्रीमेंट ब्रेक।
और तभी उसे अपने पीछे किसी की परछाई दिखाई देती है, लेकिन जब वो मुड़कर देखता है तो वहाँ पर कोई भी नहीं होता। ये देखकर वो बहुत ही ज़्यादा डर जाता है, भागकर सीढ़ियों की तरफ जाता है। उसे महसूस होता है कोई उसकी तरफ बढ़ रहा है। असल में ये एक डीमन होता है और वो उसे छत से नीचे फेंक कर मार देता है। जब क्वीन अगले दिन हॉस्पिटल पहुंचती है तो उसे इवान के बारे में पता चलता है। इसे सुनकर वो काफ़ी घबरा जाती है क्योंकि उसे वो ऐप अभी तक एक मजाक लग रहा था, लेकिन उसके मरने की वजह से क्वीन को इस बात का अंदाज़ा लग गया था कि उस ऐप के टाइम ख़त्म होते ही वो भी मारी जाएगी। और वो इसी बात को कंफर्म करने के लिए इवान की डेड बॉडी के पास जाती है। डेड बॉडी निकाल कर उसका फ़ोन चेक करती है। उसके फ़ोन को अनलॉक करने की कोशिश करती है पर वो फ़ोन अनलॉक नहीं होता। अंत में वो उसकी आंखें खोलकर फ़ोन को फेस अनलॉक करती है, जहां पर हमें वो ऐप दिखाया जाता है। इसी दौरान कवीन को ऐसा लग रहा था कि इवान की डेड बॉडी उसे घूर रही है, इसलिए वो बहुत ही ज़्यादा डर जाती है। अब क्वीन के टाइमर में भी एक दिन का ही वक्त बचा था, इसलिए वो बहुत ही ज़्यादा घबरा जाती है। वो अपने डैड को कॉल करती है और वीकेंड पर बाहर जाने के लिए मना कर देती है। इसकी वजह से उसे भी यूज़र एग्रीमेंट तोड़ने का नोटिफिकेशन आता है, लेकिन उसे कुछ समझ में नहीं आता। फिर क्वीन डॉक्टर सुलिवान के साथ एक पेशेंट को देखने के लिए जाती है जो कोमा में होता है। इस दौरान क्वीन ऐप की वजह से बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है। डॉक्टर उसे समझाता है वो एक बहुत ही अच्छी नर्स है। फिर डॉक्टर उसके साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश करता है, जिस पर क्वीन उसे धक्का देकर खुद से दूर कर देती है और बाहर जाकर नर्स की हेड एमी को इस बारे में बताती है, लेकिन डॉक्टर सुलिवान एमी को अंदर बुला लेता है। इसके बाद क्वीन को फिर से यूज़र एग्रीमेंट तोड़ने का नोटिफिकेशन आता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं क्वीन घर पहुंचकर उस ऐप को डिलीट करने की कोशिश करती है, लेकिन वो उस चीज़ में नाकाम रहती है। और जब वो ऑनलाइन काउंटडाउन ऐप के बारे में रिसर्च कर रही होती है तो उसे कॉटन के मरने की न्यूज़ मिलती है। कमेंट में एक लड़की की वीडियो भी मिलती है जो उसे बताती है कि इस ऐप को यूज़ करने के बाद यूज़र को वही लोग दिखते हैं जो मर चुके हैं या जिसे वो जानते हों। इसके बाद क्वीन जैसे ही लैपटॉप बंद करती है उसे कमरे में एक डीमन दिखाई देता है जो बहुत ही ज़्यादा डरावना दिख रहा था। उसे देखकर वो बहुत ही ज़्यादा डर जाती है और अपने फ़ोन को ज़मीन पर पटक कर तोड़ देती है, लेकिन हम देखते हैं वो ऐप फिर से स्टार्ट हो जाता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि डरने की वजह से क्वीन अपनी गाड़ी में जाकर सो जाती है। फिर सुबह जॉर्डन आकर उसे जगाती है। जब वो दोनों घर के अंदर जाते हैं तो वहाँ पर जॉर्डन को क्वीन का फ़ोन मिलता है। इसमें काउंटडाउन ऐप की नोटिफिकेशन आई हुई थी। वो अब एक दिन में मरने वाली है। इसी वजह से जॉर्डन उसका मजाक उड़ाती है। वो ऐप इंस्टॉल करने की कोशिश करती है पर क्वीन उसे मना करती है, जिसके बाद जॉर्डन वहाँ से चली जाती है।
फिर क्वीन एक फ़ोन के शॉप में जाती है, वहाँ से एक फ़ोन लेती है। उसे उस फ़ोन में काउंटडाउन ऐप नहीं दिखाई देता, वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है। लेकिन जैसे ही वो शॉप के बाहर निकलती है तो उस फ़ोन में अपने आप ही वो ऐप इंस्टॉल हो जाती है। इसे देखकर क्वीन बहुत ही डर जाती है और ऐप को शॉप के ओनर के पास दिखाती है, लेकिन वो भी इस ऐप को डिलीट नहीं कर पाता। इससे परेशान होकर वो वहाँ से चली जाती है। फिर जब क्वीन गाड़ी को बैक करने की कोशिश करती है तो उसे गाड़ी के कैमरे में पीछे किसी के होने का एहसास होता है, लेकिन जब वो मुड़कर देखती है तो वहाँ पर उसे कोई भी दिखाई नहीं देता। तभी एक बहुत ही खतरनाक शैतानी हाथ उसके चेहरे को ढक लेता है। इससे वो अपने पीछे खड़ी गाड़ी को टक्कर मार देती है। इस बात से उस गाड़ी का ऑनर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और क्वीन को हर्ट करने की कोशिश करता है। तभी वहां पर मैट आ जाता है जो उसको धमकी देता है और वहां से भगा देता है। फिर वो क्वीन को काउंटडाउन ऐप दिखाता है जो उसके फ़ोन में भी इंस्टॉल होता है। इसके अकॉर्डिंग वो अठारह घंटों में मरने वाला है। फिर वो दोनों एक बार में जाते हैं, एक दूसरे से उस ऐप के बारे में बात करते हैं। उन्हें पता चलता है उन दोनों ने ही उसकी यूज़र एग्रीमेंट को नहीं पढ़ा था, इसलिए मैट वहां बैठे एक आदमी को इस ऐप के बारे में बताता है और उसके फ़ोन में इसके टर्म एंड कंडीशन को पढ़ता है। इसमें लिखा होता है उस ऐप को इंस्टॉल करने के बाद आदमी अपनी किस्मत को बदल सकता है। इसके बाद वो दोनों एक फादर से मिलते हैं, उन्हें डीमन के बारे में बताते हैं जो उन्हें दिखाई देता है। इस पर फादर कहते हैं वो सिर्फ एक वहम है, वो असली में नहीं होते। लेकिन जब मैट और क्वीन इस बात पर जोर देते हैं तो फादर उन्हें एक नए फादर जॉन का पता देते हैं जो इस बारे में उनकी हेल्प कर सकते हैं। इसके बाद वो दोनों हॉस्पिटल पहुंचते हैं जहां पर एमी क्वीन को मीटिंग के लिए बुलाती है, लेकिन मैट बाथरूम में चला जाता है जहां कोई बच्चा उसके बाथरूम के बाहर आकर घूमने लगता है। देखते ही देखते उस बच्चे के पैर उल्टे हो जाते हैं, लाइट चली जाती है, वो मैट के ऊपर हमला कर देता है, लेकिन सही समय पर लाइट आ जाती है और वो बच्चा वहां से गायब हो जाता है, जिसके कारण मैट बहुत ही ज़्यादा घबरा जाता है। इसके बाद क्वीन और मैट दोनों ही उस चर्च में पहुंचते हैं जहां का पता फादर ने दिया था। वहाँ पर इन्हें फादर जॉन मिलते हैं जिन्होंने डीमन के ऊपर काफ़ी रिसर्च की होती है, इस चीज़ में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड भी होते हैं। फिर वो उन्हें एक प्रिंस की कहानी सुनाते हैं जिसमें प्रिंस को एक युद्ध में लड़ने के लिए जाना था। वो एक बूढ़ी औरत के पास जाता है, उसे अपने युद्ध में जिंदा वापस आने के बारे में पूछता है। इस पर वो औरत उसे एक नंबर देती है जो उसके मरने का समय था, लेकिन वो उसे वार्न भी करती है तुम इन नंबरों को नहीं बदल सकते और ना ही अपनी मौत को बचा सकते हो। जिसके बाद प्रिंस उस युद्ध में नहीं जाता बल्कि अपने भाई को वहां भेज देता है और उसका भाई वो युद्ध जीत जाता है। असल में उस युद्ध में प्रिंस की मौत होने वाली थी, लेकिन वो वहां पर खुद नहीं गया, जिसके कारण वो जिंदा बच गया। पर उसकी मौत उसी युद्ध में होनी थी, इसके कारण उसका यूजर एग्रीमेंट वहां पर टूट जाता है और उसे मारने के लिए दूसरा डीमन आता है और ऐसा ही होता है, वो उसे मारकर अपने साथ ले जाता है।